वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर, वीडियो में जो भी Windows और सॉफ्टवेयर से रिलेटेड ट्रिक्स दिखाई जाती है वो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस से, सीखने के मकसद से दिखाई जाती है। हम किसी भी तरह की इलीगल एक्टिविटी के लिए इन्हें इस्तेमाल करने की सलाह नहीं देते। आप यदि कभी किसी को नुकसान पहुंचाने के मकसद से इन तरीकों का इस्तेमाल करते हैं तो आप पर कोई भी उचित कानूनी कार्रवाई हो सकती है। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताता हूँ
कि कैसे आप अपनी Windows 11 की लेटेस्ट अपडेट 23H2 को फिर से बैक करके वापस 22H2 में आ सकते हैं। मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि कैसे आप अपनी Windows को 23H2 में अपडेट कर सकते हैं, पर किसी भी कारण से यदि आपको फिर से वर्जन 22H2 में वापस जाना पड़ जाए तो कैसे आप फिर से बैक जा सकते हैं। यदि आपको अपडेट प्रोसेस देखनी है तो वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में दिया है, जाके देख लेना। अभी हम पहले Windows का वर्जन चेक करते हैं, जिसके लिए हम सेटिंग में जाते हैं, फिर सिस्टम पर क्लिक करते हैं। उसके बाद राइट साइड में नीचे आके अबाउट को ओपन कर लेते हैं। यहाँ अभी हमारी Windows 11 प्रो का वर्जन 23H2 है। इसको फिर से 22H2 में चेंज करने के लिए हम ऊपर से बैक एरो को क्लिक करके वापस आ जाएंगे। उसके बाद राइट साइड के ऑप्शंस को नीचे स्क्रॉल करके रिकवरी को ओपन करेंगे। यहाँ रिकवरी में हम गो बैक बटन को क्लिक करेंगे। अगर आपका लैपटॉप चार्जर से कनेक्ट नहीं होगा तो आपको भी इसी तरह से वार्निंग मैसेज मिल सकता है कि केवल बैटरी की पावर पर आप बैक नहीं जा सकते। इसलिए पहले हमें अपने लैपटॉप को चार्जर से कनेक्ट करना होगा। आप यहाँ नीचे बैटरी आइकॉन पर देख लीजिए, चार्जर कनेक्ट शो हो गया है। अब हम फिर से रिकवरी में जाके गो बैक बटन को प्रेस करते हैं। प्रोसेसिंग स्टार्ट हो गई है। यहाँ हमें थोड़ा वेट करना है। उसके बाद हमें ये ऑप्शंस दिखाई देंगे। Why are you going back? आप यहाँ फॉर अनदर रीजन को सिलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट कर देंगे। उसके बाद चेक फॉर अपडेट्स, यहाँ नो थैंक्स को क्लिक करेंगे। उसके बाद इस नेक्स्ट बटन को क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ go back to the earlier build को क्लिक करेंगे, जिससे आपका लैपटॉप रीस्टार्ट हो जाएगा और आपकी Windows प्रीवियस वर्जन में रिस्टोर हो जाएगी। रीस्टार्ट होने के बाद आप अपने डेस्कटॉप पर आ जाएंगे, जहां से आप सेटिंग में जाके सिस्टम और फिर अबाउट में जाके अपनी Windows का वर्जन चेक कर सकते हैं। आपकी Windows फिर से 22H2 में चेंज हो चुकी होगी। लेकिन यदि आपने Windows 11 23H2 enablement package से अपनी Windows को 23H2 में अपडेट किया है तो जब आप सेटिंग में जाके रिकवरी ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ गो बैक का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो इस केस में आपको फिर से सिस्टम में आना होगा और यहाँ Windows अपडेट पर क्लिक करना होगा। Windows अपडेट में आने के बाद आपको नीचे अपडेट हिस्ट्री को ओपन करना होगा। उसके बाद आपको Uninstall अपडेट्स में जाना होगा। फिर आप यहां से Windows 11 23H2 wire enablement package इस अपडेट को Uninstall कर सकते हैं। Uninstall बटन को क्लिक कीजिए और Windows की इस अपडेट को Uninstall कर दीजिए। अपडेट के Uninstall होने पर यहां शो होगा Uninstall रीस्टार्ट रिक्वायर्ड। आप चाहे तो किसी और अपडेट को भी Uninstall कर सकते हैं। अनइंस्टॉलेशन की प्रोसेस कुछ इस तरह से यहाँ शो होगी।
फिर यहाँ भी शो होगा Uninstall रीस्टार्ट रिक्वायर्ड। फिर आप अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर लीजिए। रीस्टार्ट होने के बाद आप अपने कंप्यूटर के सेटिंग में जाके सिस्टम और फिर अबाउट में जाकर चेक कीजिए। आपकी Windows की अपडेट Uninstall हो चुकी होगी और आप फिर से Windows 11 वर्जन 22H2 में आ चुके होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। बस ये एक छोटी सी प्रोसेस थी जो आपको दिखानी थी। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद दोस्तों।